Hello everyone, welcome to Edu Megik. Edu Megik में आप सबका स्वागत है। आज हम दिल्ली HCM की 13 अक्टूबर की जो पहली शिफ्ट है, फ़र्स्ट शिफ्ट है, उसका EXAM ANALYSIS करने वाले हैं जीके का। ठीक है, तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या आया था। बाबर और मेदिनी राय के बीच में कौन सा युद्ध हुआ था? बाबर और मेदिनी राय के बीच जो युद्ध हुआ था वो चंदेरी का युद्ध हुआ था। कब हुआ था? 29 जनवरी 1528 को मेदिनी राय और बाबर के बीच में चंदेरी का युद्ध हुआ था। चंदेरी के युद्ध से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। चंदेरी का जो युद्ध था मेदिनी राय और बाबर के बीच में 1528 में लड़ा गया। यह युद्ध देश में मुगल शासन को मजबूती देने के लिए लड़ा गया था और यह सफल भी रहा था क्योंकि इसमें जो मेदिनी राय है उसकी हार हुई थी। ठीक है, अब देखिए, और ये युद्ध क्यों लड़ा गया था? क्योंकि जो राणा सांगा थे वो खानवा के युद्ध में बच गए थे, मतलब जिंदा रह गए थे। तो बाबर का जो मन था वो बेचैन हो गया कि मुझे राणा सांगा से बदला लेना है और उस, उनको मारना है। तो इस वजह से उन्होंने चंदेरी का युद्ध किया था। और उस लेकिन जो चंदेरी के युद्ध का नेतृत्व था, नेतृत्व था वो किसने किया था? मेदिनी राय ने किया था। जब मुगल शासक बाबर को यह खबर मिली कि राणा सांगा ने बाबर को दोबारा चुनौती देने के लिए अपनी युद्ध की तैयारियों को एक नया रूप दे दिया है, तब बाबर ने राणा सांगा को मिटाने का क्या किया था? फैसला किया था। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन आया वो क्या था? खजुराहो मंदिर की स्थापना किसने की थी? खजुराहो के जो मंदिर है ना उनकी स्थापना चंदेल वंश के शासकों ने की थी। ठीक है, अब इससे रिलेटेड जो फैक्ट्स है वो एक बार देख लेते हैं। जो इनकी स्थापना हुई वो 950 से 1050 के बीच में हुई, लगभग लगभग 100 साल का समय इनको लग गया था इन मंदिरों को बनने में। ठीक है, तो देखिए चंद्रवर्मन मध्यकाल में बुंदेलखंड में शासन करने वाले राजपूत राजा थे। ठीक है, वे अपने आप को क्या मानते थे? चंद्रवंशी मानते थे। और चंदेल राजाओं ने 10वीं से 12वीं शताब्दी तक मध्य भारत में क्या किया था? शासन किया था। खजुराहो के मंदिरों का निर्माण 950 ईस्वी से 1050 ईस्वी के बीच में इन्हीं चंदेल राजाओं के द्वारा किया गया था। लगभग लगभग 85 मंदिर बनाए गए थे, जिनमें से अभी 24 मंदिर जो है अभी है। ठीक है, सबसे ज्यादा महिला साक्षरता दर किस राज्य की है? सबसे ज्यादा जो महिला साक्षरता दर है वो केरल की है। महिला पुरुष जो भी साक्षरता दर, दर है वो सब किसकी है? केरल की सबसे ज्यादा है। और अगर आप देखो साक्षरता से रिलेटेड हर शिफ्ट में लगभग सवाल पूछा जा रहा है, साक्षरता और जनसंख्या से रिलेटेड। ठीक है, तो ये आपको बहुत अच्छे से करके जाना है साक्षरता और जनसंख्या से रिलेटेड। अब देख लिए, जब सबसे ज्यादा तो उसने पूछ लिया है तो हम सबसे कम वाला भी एक बार देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश में सबसे कम है 66.4% के साथ में। अब फेस्टिवल से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था, सिंगमो फेस्टिवल किस राज्य का है? सिंगमो जो फेस्टिवल है वो गोवा राज्य का है। सिंगमो जो फेस्टिवल है वो किस राज्य का है? वो गोवा राज्य का है। ठीक है, अब गोवा के जो कुछ और जो फेस्टिवल है उनके बारे में देख लेते हैं। इससे पहले देख लेते हैं सिंगमो फेस्टिवल का कब मनाया जाता है। सिंगमो फेस्टिवल जो है वो एक वसंत त्योहार है, वसंत ऋतु में मनाया जाता है और ये हिंदुओं का प्रमुख त्योहार है। और गोवा के जो अन्य फेस्टिवल है वो क्या है? साओ जोआओ फेस्टिवल और गोवा कार्निवल। साओ जोआओ फेस्टिवल से रिलेटेड भी क्वेश्चन एसएससी पूछती रही है, तो इसको भी एक बार देख के जाना आप।
सुशील चंद्र कौन से नंबर के, सुशील चंद्र कौन से नंबर के चुनाव आयुक्त बने हैं? तो सुशील चंद्र कौन से नंबर के चुनाव आयुक्त है? हमारे 24वें नंबर के चुनाव चुनाव आयुक्त है। और अगर चुनाव आयुक्त का जो पद है, चुनाव आयुक्त के पद से संबंधित अगर अनुच्छेद आपसे पूछा जाता है तो अनुच्छेद कौन सा है? 324 अनुच्छेद है। और इसका कार्यकाल अगर आपसे पूछा जाता है तो इसका कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष, इनमें से जो भी पहले होगा तब तक इनका कार्यकाल रहेगा। उसके बाद देख लेते हैं प्रादेशिक वनों का संरक्षक संरक्षण कौन सा कर्तव्य है? प्रादेशिक वनों का जो संरक्षण है वो कौन सा कर्तव्य है? अब देखिए मुझे इसका आंसर मिला नहीं है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग इसका जो आंसर होगा वो मौलिक कर्तव्य में आएगा। एक तरीके से अपने वनों का जो संरक्षक है वो मौलिक कर्तव्य में आएगा। और इसके ऑप्शंस अगर आपको पता है या ये क्वेश्चन अगर आपको अच्छे से याद है क्या पूछा गया था, आप कमेंट में बताइए फटाफट। टापू नृत्य किस राज्य का है? टापू नृत्य, देखो नृत्य से रिलेटेड एक क्वेश्चन और आ गया, हर शिफ्ट में नृत्य से रिलेटेड पूछा जा रहा है, तो ये है अरुणाचल प्रदेश का। अब अरुणाचल के प्रदेश के जो अन्य नृत्य है वो क्या है? बुइया, चालो, तापू, वांचो, पासी कोंगकी, पोनु, पोनिंग, पोनुंग और पोपिर बर्दोछाम। ठीक है, ये सब किसके? अरुणाचल प्रदेश के अन्य नृत्य हैं। अब देखिए उत्तराखंड, उत्तराखंड के जो नृत्य है वो देख लेते हैं। ठीक है, उत्तराखंड के जो नृत्य है वो कौन कौन से है? गढ़वाली, कुमायूनी, कजरी, झोरा, रासलीला और छपेली। ये आपको सारे याद रखने हैं। जो चार जो नृत्य है ना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उत्तराखंड से अक्सर पूछे जाते हैं। नागालैंड के जो नृत्य है वो रंगमा, बम्बू नृत्य है, जेलियांग नृत्य है, इनको रहने देना, ये सारे नहीं पूछे गए हैं। बाकी जो ऊपर वाले रंगमा जो नृत्य है वो अक्सर पूछा जाता रहा है। मध्य प्रदेश के जो नृत्य है उनके बारे में देख लेते हैं। मध्य प्रदेश के जो नृत्य है, मध्य प्रदेश का ज्वारा नृत्य, मटकी नृत्य, आदा नृत्य, खाड़ा नाच नृत्य, फूलपति नृत्य, ग्रीड़ा नृत्य और सेलार की नृत्य और सेला बदोनी नृत्य। तो ये भी आपको एक बार देख के जाने हैं। ठीक है, और एक मांच नृत्य भी किसका है? मध्य प्रदेश का है। एक क्वेश्चन आया था, भगत सिंह और राजगुरु को फांसी किस लिए दी गई थी? तो भगत सिंह और राजगुरु को जो फांसी दी गई थी वो लाहौर षड्यंत्र की वजह से दी गई थी। और इनको फांसी कब दी गई थी? 23 मार्च 1931 को दी गई थी। अब इकोनॉमी से एक सवाल आया था, अर्थव्यवस्था से एक सवाल आया था, M1, M2 और M3 में सबसे उच्चतम मुद्रा कौन सी है? ये क्वेश्चन बिल्कुल क्लियरली मेरे पास अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैं ऐसा समझ पा रहा हूं कि इनमें सबसे ज्यादा तरलता किस मुद्रा की होती है। तो इस इससे रिलेटेड जो भी है ना मुद्रा, इससे रिलेटेड सारे फैक्ट्स देख लेते हैं। अब जो भी क्वेश्चन आया होगा वो उनमें से ही रहा होगा। अर्थव्यवस्था में ये मुद्राएं कहाँ कहाँ व्याप्त है, इसके लिए आरबीआई क्या यूज करती है? ये कोड वर्ड का यूज करती है। ठीक है, और ये जो सोर्स मैंने लिया है एनसीईआरटी से लिया है। कहां से लिया है? एनसीईआरटी से। अब कौन कौन से कोड वर्ड यूज करती है? M zero, M one, M two, M three और एम फोर। ठीक है, एम जीरो का मतलब क्या होता है? पैसा जो चलन में है, मतलब बैंकों का आरबीआई के पास डिपॉजिट है और आरबीआई के साथ अन्य जमा जो भी है, जो भी पैसा आपने जमा करा रखा है उसको किसमें काउंट किया जाता है? एम जीरो में। एम वन का मतलब क्या है? जो भी आपके पास जो नोट करेंसी जो आपकी जेब में है या आपने जो बैंक में पैसा जमा कराया है, और अगर आपका बैंक जाके किसमें जमा करवा रहा है? आरबीआई में, तो वो तो एम जीरो में काउंट हो जाएगा। लेकिन जो आपने जो अपना पैसा जमा करवाया है वो कौन सा है? एम वन, एम वन में काउंट होगा। और आरबीआई के साथ अगर आपने कोई डायरेक्ट जमा करवा रखी है तो। अब देखिए एम टू, M2 जो टाइप ऑफ मनी है वो वो किसे कहेंगे, M1 plus post office में जमाए, कि M1 में जितनी भी जमाएं आ गई वो तो साथ ही साथ है, लेकिन जो पोस्ट ऑफिस की जमाएं हैं वो किसके अंदर काउंट की जाती है, M2 में। अगर आपसे एक, एक अलग सवाल भी पूछा जा सकता है कि जो पोस्ट ऑफिस में जो जमाएं हैं वो ओनली डिमांड डिपॉजिट, जो डीडी बनती है ना हमारी, उन वो काउंट होगी कि पोस्ट ऑफिस की जो जमाएं हैं वो किसमें किसमें आती है, वो M2 money में आती है। किसमें आती है, M2 money में आती है। अब देखिए M3 money कौन सी है, M3 money M1 में जो भी हमारी मनी आ गई वो सारी, और बैंकों के साथ जो जमाएं हमारी जो टाइम डिपॉजिट्स होती है, हम किसी पर्टिकुलर टाइम के लिए जो भी डिपॉजिट करते हैं वो सब, इनको निकालना उतना ही मुश्किल हो जाता है जब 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 ये बढ़ते जाते हैं। तो M4 क्या होगा, M3 plus M3 plus post office. M3 में जो भी मनी आ गई वो तो है ही, साथ ही साथ जो पोस्ट ऑफिस में जो हमारी जमाएं होती है जैसे टाइम डिपॉजिट, रिकरिंग डिपॉजिट, पर नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स को छोड़कर। अब देखिए एक बार इनका देख लेते हैं, इनमें क्या इनकी जो तरलता है उनके बारे में देख लेते हैं। जो M1 जो हमारी मुद्रा है वो संकीर्ण मुद्रा होती है और इसकी जो तरलता है वो सबसे ज्यादा होती है क्योंकि इसकी लिक्विडिटी सबसे ज्यादा होती है, या इसका मनी फ्लो सबसे ज्यादा होता है। M2 जो मुद्रा है वो संकीर्ण मुद्रा का ही एक प्रकार है, लेकिन इसकी जो तरलता है M1 से कम है। आप देखोगे कि तरलता का जो क्रम है वो घटता हुआ जा रहा है और M3 जो है वो व्यापक मुद्रा है, ठीक है, और वो उसका जो तरलता है वो सबसे कम है। देखो तरलता से मतलब यह है कि कितनी आसानी से आप उसे किसमें कन्वर्ट कर सकते हो, कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। M1 आपकी पॉकेट में रखी हुई मनी है या आपके अकाउंट में जमा की गई मनी है जिसे आप जब चाहे निकाल सकते हो, इसलिए सबसे ज्यादा क्या है, लिक्विड है या सबसे ज्यादा तरल है। लेकिन जो M3 है उसको बोला जाता है एग्रीगेट मॉनेटरी रिसोर्सेज, AMR कहते हैं, क्योंकि ये मनी सप्लाई के आकलन करने के लिए सबसे उपयुक्त है, क्योंकि ये सबसे ज्यादा व्यापक और सबसे ज्यादा विस्तृत है। अब तरलता की दृष्टि से देखा जाए तो चारों किसमें डिसेंडिंग ऑर्डर में तरलता देखो सबसे ज्यादा किसकी, M1 की, उसके बाद किस, उसके बाद जो कम होती है वो किसकी, M2 की, उससे कम M3 की, और सबसे कम किसकी है, M4 की, ठीक है। जैसा कि हमने ऊपर पढ़ा M4 में post office post office time deposit होती है, M4 में फिक्स डिपॉजिट शामिल है, तो एफडी तुड़वाने में काफी समय लगता है क्योंकि उसको इतना इजीली कन्वर्ट नहीं कर सकते। आपके अकाउंट का पैसा एटीएम डालो, पैसा तुरंत निकालो, लेकिन एफडी तुड़वाने में टाइम लग जाएगा ना आपको, ठीक है, तो इसको सबसे कम तरल माना गया है। अब देखो पंचवर्षीय योजना से संबंधित सवाल हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। देखो द्वितीय पंचवर्षीय योजना का जो काल है, ये जो सवाल मेरे पास आया है, आप बताइए सही है कि नहीं है, या इससे रिलेटेड कोई और सवाल पूछा गया था। तो मैंने अभी सारी पंचवर्षीय योजनाओं से रिलेटेड जो भी जानकारी है वो सारी डाल दी है, एक बार सबको देख लेते हैं। तो द्वितीय जो पंचवर्षीय योजना 1956 से 1961 के बीच में रही थी। अब हम सारी पंचवर्षीय योजनाओं को बारी बारी से देख लेते हैं। पहली पंचवर्षीय जो योजना थी उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक थी, ठीक है। इसका जो प्रमुख उद्देश्य था वो कृषि क्षेत्र पर था और बहुउद्देशीय परियोजना शुरू कराई गई, जैसे हीराकुंड डैम और भाखड़ा नांगल डैम। और जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना थी उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ के बीच में थी और औद्योगिक विकास की नई नई नीतियां बनाई गई थी और इसके अंतर्गत बहुत सारे बड़े बड़े उद्योग या बड़े बड़े प्लांट भी लगाए गए थे और उसका जो मॉडल था वो महालनोबिस मॉडल के ऊपर ही आधारित थी। तीसरी पंचवर्षीय जो योजना थी उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ के बीच में थी। अर्थव्यवस्था को गतिशील और नागरिकों को आत्मनिर्भर बनाने के ऊपर जोर दिया गया था। जो हमारी चौथी पंचवर्षीय योजना थी, जो हमारी चौथी पंचवर्षीय योजना थी उसका क्या था, चौथी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर के बीच में आर्थिक विकास एवं आत्मनिर्भरता को प्राथमिकता दी गई थी। पांचवी पंचवर्षीय जो योजना थी उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उनासी के बीच में रही थी। गरीबी कम करने और कृषि उत्पादन एवं आत्मनिर्भरता पर ज्यादा ध्यान केंद्रित करने के लिए इसको शुरू किया गया था। छठी पंचवर्षीय जो योजना थी, अब देखो ये जो हमारी उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उनासी में खत्म होनी थी, लेकिन ये खत्म हो गई थी उन्नीस सौ अठहत्तर में, एक साल पहले खत्म कर दिया गया था। ये जो सवाल था ये लास्ट शिफ्ट में पूछा गया था, बारह अक्टूबर की सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था कि कौन सी पंचवर्षीय योजना ऐसी थी जिसको एक साल पहले खत्म कर दिया गया था, तो वो पांचवी पंचवर्षीय योजना थी। क्यों? क्योंकि उसके बाद उन्नीस सौ, उन्नीस सौ जो हमारी अस्सी में, उन्नीस सौ अठहत्तर में छठी पंचवर्षीय योजना शुरू कर दी गई थी और ये चलनी थी उन्नीस सौ तिरासी तक। ये जो डेटा है वो गलत लिखा गया है, ये उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ तिरासी तक चलनी थी, लेकिन जैसी उन्नीस सौ अस्सी में जो हमारी इंडियन नेशनल कांग्रेस आई, इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो सरकार आई थी, कांग्रेस की सरकार आई, उसने इस योजना को क्या कर दिया था, खारिज कर दिया था और उन्नीस सौ अस्सी में उन्होंने वापस से फिर एक नई योजना शुरू की थी, इसलिए ये डेटा आपको ऐसा मिल रहा है। सातवीं जो पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ पिचासी से उन्नीस सौ नब्बे के बीच में शुरू की गई थी। आठवीं जो पंचवर्षीय योजना है, इसको आप एक बार रोक के पॉज करके एक बार अच्छे से पढ़ लेना। आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे के बीच में शुरू की गई थी। मानव संसाधन के ऊपर बहुत ज्यादा काम किया गया था इसमें। नौवीं पंचवर्षीय योजना ये न्याय से संबंधित थी, ठीक है, और उन्नीस सौ सत्तानवे से दो हज़ार दो के बीच में चली थी ये। दसवीं पंचवर्षीय दस, दसवीं पंचवर्षीय योजना का जो काल था वो दो हज़ार दो से दो हज़ार सात के बीच में रहा। सबसे ज्यादा सक्सेसफुल अगर कोई योजना थी तो दसवीं पंचवर्षीय योजना थी। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का जो काल था वो क्या था, दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह। बारहवीं पंचवर्षीय योजना का जो काल था वो दो हज़ार बारह से सत्रह और तेरहवीं पंचवर्षीय योजना का जो काल था दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार पैंतीस के बीच में रहा था। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन आया था वो टाटा सन्स जो कंपनी थी उसकी स्थापना कब हुई थी, वो अठारह सौ तिरसठ में हुई थी, एक सौ तिरपन साल पहले थी। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो देखते हैं, स्वास्थ्य मंत्रालय और आयुष मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया पोषण आहार योजना का थीम क्या है? वो जो थीम था वो सही पोषण देश रोशन। मुझे जो मिला है वो यही है, अगर आपको कोई और आंसर मिलता है तो आप कमेंट में बताइए। ये सवाल अच्छे से आया नहीं था। अब देखिए छोटे छोटे सवाल पूछे गए थे। शेर के बच्चे को क्या कहा जाता है, कहा जाता है, सावक कहा जाता है। कथकली नृत्य कहाँ का नृत्य है, ये केरल का शास्त्रीय नृत्य है। दो हज़ार इक्कीस में बैडमिंटन बीडब्ल्यूएफ जो चैंपियनशिप होती है उसमें ब्रॉन्ज मेडल किसने जीता है, तो वो ब्रॉन्ज मेडल जो जीता है वो किदाम्बी श्रीकांत ने जीता है। क्यों? क्योंकि वो सेमीफाइनल में किससे हार गए थे, लो किन येन से हार गए थे। और लो किन येन कहाँ का खिलाड़ी है, सिंगापुर का खिलाड़ी है। अब कंप्यूटर से रिलेटेड एक सवाल पूछा गया है, न्यू फाइल खोलने की शॉर्टकट की क्या होती है? न्यू फाइल खोलने की जो शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एन जो होती है, कंट्रोल के साथ आप जब एन का बटन दबाएंगे तो आपकी नई फाइल खुल जाएगी। आईपीवी फोर जो है वो कितने बिट का आईपी एड्रेस होता है, तो वो कितने बिट का होता है, बत्तीस बिट का होता है। अब जो मेरे पास जो लास्ट क्वेश्चन है वो क्या है, दो हज़ार इक्कीस में बीमा संशोधन विधेयक किससे संबंधित है? बीमा संशोधन जो विधेयक वो एफडीआई से संबंधित है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट से संबंधित है। इसके अकॉर्डिंग क्या था, निर्मला सीतारमण जी ने घोषणा की कि अब बीमा क्षेत्र में चौहत्तर फीसदी तक का जो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो सकेगा। उससे पहले कितने की अनुमति थी, वो फोर्टी नाइन फीसदी तक 49% तक की ही अनुमति थी। आज के जो भी क्वेश्चंस थे, जो भी फ़र्स्ट शिफ्ट में पूछे गए, वो मैंने सभी जो क्वेश्चन मेरे पास आए वो सभी इंक्लूड करने की कोशिश की है। अगर आपको लगता है कोई और क्वेश्चन पूछा गया था, साइंस से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो मेरे पास नहीं आए, अगर आपको लगता है साइंस के क्वेश्चन आपको याद है तो आप मुझे बताइए फटाफट कमेंट में, ठीक है। उनको मैं अभी नेक्स्ट जो हमारी जो नेक्स्ट शिफ्ट का जो क्वेश्चन डालेंगे उसके अंदर इंक्लूड करने की कोशिश करूंगा। आज की वीडियो को देखने के लिए आप सबका धन्यवाद। इस वीडियो को भी यहीं खत्म करते हैं, नेक्स्ट शिफ्ट में मिलते हैं। अभी सेकंड शिफ्ट का जो रिव्यू है वो फिर से बनाएंगे।